हेलो दोस्तो आज हम लर्निंग ट्यूब में लॉफ्ट टूल का यूज सॉलिड विट में कैसे होता है वो देखेंगे पहले और्डर सिलेक्ट करके लॉफ्ट में पहले हम स्केच ले लेते कोई भी ब्लैंड सेलेक्ट करो कोई भी स्केच अपक्रेट करके क्लोज स्केच होनी चाहिए उसके लिए ओपन स्केच इस नॉट अलाओ एरर आ जाएगी हमने स्क्वेर ले लिया अब उसका पैरलल प्लैन कैसे लेते है कोई भी प्लैन लो और उसका उसका पैरलल कोई भी प्लैन आप चूस कर सकते हैं अब उसमें हम स्केच करेंगे कर ले लिया कोई भी आप स्केच बना सकते हैं रेंडमली लॉफ्ट डिजाइन करने के लिए पावन चक्की की ब्लेड्स पगेराई इससे डिजाइन होते हैं लॉट टोल का यूज होता है इसमें ज़सरा पया लॉट्ट शूस्वाइब आंस्वा इसमें लॉट कर लॉट वाफ पथ बस अब इसमें लॉप्ट के लिए sketch ready हो गई अब लॉप्ट option में जाके one by one sketch select करने है sketch from it's our first sketch का first point second sketch 3rd sketch 4th sketch okay as the line straight होनी चाहिए तभी ये order रेड़ी आउटपुट देगा ये हो गई loft यहाँ से हम उसका normal cow जैसे देना चाहते वैसा दे सकते कर सकते हैं बड़ा सकते कम कर सकते हैं उसका उसका नॉर्मल यहां से चेंज कर सकते हैं कि यह हो गया अब इसमें loft कैसे लगेगी वह दिखाता हूँ cut option में जाके loft इसमें भी sketch हमको चाहिए तो हम sketch प्ले ले लेते पहले यह पहले coincident plan में circle create कर दो अपनी body से कम radius वाला circle लो अब मैं minimum radius हमारी यह है और उसके लिए हमको यह radius वाला circle चाहिए इससे बड़ा लिया तो loft cut नहीं लगेगी body पड़ जाएगी अब loft cut option में जाके sketch select कर तो one by one पहले यह sketch प्रीवियू इसमें भी आप उसका normal select कर सकते हो जैसा मैं आपको wireframe करके दिखाता हूँ बीच में cut plug है सर्कल में से स्क्वेयर कोई भी ट्राइंगल में से स्क्वेयर सर्कल कोई भी sketch create करो कोई भी close sketch उसमें से आप कोई loft बना सकते हो मैं आपको ट्राइंगल में दिखाता हूँ कैसे लोग create को हुथा है और प्लैन इसका प्यार प्लैन ले लिता हूँ यहां से राइट sketch प्राइंगल अब उसका प्यार प्लैन हम उसमें सर्कल ले लेते हैं उसके लिए close sketch चाहिए open sketch में error आजाएगी इससे बढ़ा ही ले ले लेता हूँ square से बढ़ा सब्सक्राइब ओके close finish अप लॉप में जाके से लेक्ट करो प्रीवियर और यहां से उसका नॉर्मल को कुछ इतने भी आपको रेडियास रखनी हो राख सकते हो कोई भी duct design करने हो duct के लिए भी यह होता है loft का यूज़ लॉफ्ट का बहुत सारा यूज़ है थैंक्स पर वाचिन दस्तो लाणिंग ट्यूब